तो आप देख सकते हैं हमारी battery प्रॉपर काम। नमस्कार दोस्तों तो आज हम बनाएंगे लिथियम सेल battery, जो कि आप देख सकते हैं हमारे पास ये लिथियम की battery है, जो कि बहुत सारे पीस पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इनको आपको सीरीज में ज्वाइंट करना बताते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी battery का ये प्लस है और ये माइनस है, जो कि कुछ इस तरीके से दोस्तों इसमें हमने सोल्ड कर लिया है ताकि video लंबी ना हो। ऐसे ही दोस्तों आप इसको भी देख सकते हैं, ये हमारा प्लस है और ये हमारा माइनस है। और दोस्तों चलिए तो हम सीरीज में करते हैं। दोस्तों प्लस माइनस प्लस माइनस दोस्तों कुछ इस तरीके से हमारा सीरीज होगा। तो ऐसे तो हमारी लंबी battery बनेगी। तो दोस्तों इसमें हम क्या करेंगे, आप देख सकते हैं प्लस माइनस और प्लस और माइनस। तो दोस्तों इसमें कुछ नहीं करना, एक बीच में से एक battery को हमें उल्टा कर देना है, तो जो हमारा दोस्तों सीरीज है वो क्लियर निकल कर आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम इनके कर लेते हैं कनेक्शन। तो कनेक्शन करने के लिए दोस्तों हमारे लिए चाहिए कुछ इस तरीके के जम्फर वायर, जो कि आप देख सकते हैं। तो इन्हें हम सोल्ड कर दे रहे हैं कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इधर हमने एक वायर लगा लिया है। अब जो दोस्तों अगला वायर रहेगा दोस्तों हमारा इधर लगेगा। वायर कह लो या दोस्तों इसे जम्पर कुछ भी कह सकते हैं हम। तो हमने ये जम्फर कर लिया है। तो चलिए दोस्तों battery को हम करते हैं चेक कि हमारा battery जो 12 volt निकाल कर हमें दे रही है या नहीं। तो इसके लिए चाहिए हमें मल्टीमीटर। मल्टीमीटर को रखेंगे हम डीसी रेंज पे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा माइनस का निशान है, तो यहाँ पर हम लगाएंगे माइनस। और दोस्तों ये हमारा <clears throat> plus का निशान है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ग्यारह दस दस अंठानवे यानी ग्यारह के आसपास वोल्टेज हमारी जो है battery निकाल कर दे रही है। तो दोस्तों ये फुल चार्ज होने के बाद हमारी battery जो 12 वोल्ट निकालेगी। तो <clears throat> चलिए दोस्तों इस तरीके से हम battery को बना ले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इनका सीरीज कनेक्शन कर लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा जो है प्लस है और ये हमारा दोस्तों जो है माइनस है। तो ऐसे ही दोस्तों हमने सब कुछ चिपका लिया है सीरीज में। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये आप देख सकते हैं ये जो हमारा प्लस है तो इसका भी दोस्तों ये प्लस है और इसका भी दोस्तों ये प्लस है और आप देख सकते हैं इसका भी दोस्तों ये प्लस है। तो ऐसे ही दोस्तों हम क्या करेंगे, चिपका देंगे बैटरियों को। तो चलिए दोस्तों हम बैटरियों को ऐसे ही चिपका ले रहे हैं। चलिए दोस्तों तो हमने इसको कर लिया है, वो जोड़ लिया है सभी बैटरियों को। अब दोस्तों हम इसके जो कनेक्शन करेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा प्लस है और ये दोस्तों हमारा माइनस है और दो को दोस्तों आपस में शॉर्ट कर देना है। तो चलिए दोस्तों कुछ इस तरीके से तार लेकर के हमें लगा लेना है। तो दोस्तों ये हमारा प्लस, दोस्तों इस जिस तरह हमने प्लस को ज्वाइंट कर लिया उसी तरह दोस्तों माइनस को भी ज्वाइंट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों हमने माइनस को भी शॉर्ट ज्वाइंट कर लिया है। अब दोस्तों हमारी जो battery है वो 12 volt 15 एच की battery बन चुकी है। अब इसमें लगाएंगे दोस्तों हम बीएमएस, जो कि आप देख सकते हैं थ्री एस चालीस एम्पियर का है। तो चलिए दोस्तों इसके करते हैं हम कनेक्शन। तो इसको क्या करेंगे दोस्तों, हम चिपका लेंगे कुछ इस तरीके से। तो इसके लिए चाहिए हमें डबल साइड टेप। चलिए दोस्तों तो हमने डबल साइड टेप लगाकर इसको चिपका लिया है। तो जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा प्लस है जो कि 12 वोल्ट निकलेगा। तो इसको हम यहाँ पर ज्वाइंट कर दे रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, जिसके कनेक्शन करने बहुत ही आसान है। दो बारह वोल्ट को हमने कर लिया है दोस्तों ज्वाइंट। अब दोस्तों जो निकलेंगे हमारे ज़ीरो वोल्ट, तो दोस्तों ज़ीरो वोल्ट हमारे यहाँ निकलेंगे। तो चलिए दोस्तों हम ज़ीरो वोल्ट को भी ज्वाइंट कर ले रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ज़ीरो वोल्ट हमारा लिखा हुआ है। तो ज़ीरो वोल्ट को हम ग्राउंड पर यानी अर्थिंग पर ज्वाइंट करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा अर्थिंग है, तो कहीं पर भी हम ज्वाइंट कर सकते हैं। तो अर्थिंग पर दोस्तों हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब दोस्तों अगला जो स्टेप है हमारा वो है चार वोल्ट। तो जो कि आप देख सकते हैं ये हमारा ज़ीरो वोल्ट है। ज़ीरो के जस्ट ऊपर जिसको हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे तो यहाँ हमारा निकल कर आएगा चार वोल्ट, जो कि आप देख सकते हैं। हम चलिए दोस्तों मल्टीमीटर को लगा लेते हैं हम डीसी रेंज पर, और अब हम यहाँ पर लगाएंगे दोस्तों ब्लैक को ग्राउंड में। और दोस्तों आप दो देख सकते हैं जैसे कि हमारा three point sixty five discharging पर वोल्टेज है। तो दोस्तों यहाँ पर निकल कर आएगा हमारा चार वोल्ट। तो चलिए दोस्तों अब हम चार वोल्ट को भी कनेक्ट कर दे रहे हैं। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ये हमने अपना चार वोल्ट जो कि कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा आठ वोल्ट। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हमारा ज़ीरो और यहाँ पर चार वोल्ट निकला है। तो दोस्तों उसके बीच वाली जो battery है उस पर निकलेगा दोस्तों हमारा आठ वोल्ट। तो अब जो अगला कनेक्शन हम करेंगे दोस्तों आठ वोल्ट का, तो इसको हमने जॉइंट कर लिया है और यहाँ पर जोड़ देंगे दोस्तों। ये हो गया हमारा आठ वोल्ट। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बीएमएस के कनेक्शन हमारे जो हो चुके हैं। अब दोस्तों करते हैं हम अपनी battery को चेक कि जो हमारी battery है अभी वो कितने वोल्टेज निकाल कर दे। दोस्तों तो अब करते हैं हम अपने वोल्टेज चेक। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दस पॉइंट नाइन्टी सेवन यानी ग्यारह वोल्टेज के आसपास बन रहे हैं, जो कि अभी डिस्चार्जेबल वोल्टेज हैं। चार्ज होने के बाद दोस्तों यहाँ पर बारह पॉइंट सिक्स वोल्टेज बनेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी battery प्रॉपर काम कर रही है।